Hello friends, in today's video I will explain you how to create Google Forms. आइए मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरह से हम Google Form के through multiple choice questions, match the column, image based questions and unseen passage को एमसीक्यूज के थ्रू किस तरह से कंडक्ट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको आपके जीमेल को ओपन करना होगा अगर आप कंप्यूटर में यूज़ करते हैं तो, और उसके बाद इन नाइन डॉट्स पर क्लिक करने के बाद आपको गूगल ड्राइव सिलेक्ट करना होगा। आप यही प्रोसेस आपके Mobile में भी कर सकते हो। Mobile के लिए डायरेक्टली आपको आपके Mobile के अंदर गूगल ड्राइव के एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। उसके बाद सबसे पहले आप न्यू पर क्लिक करेंगे और गूगल फॉर्म्स पर क्लिक कर देंगे। अगर आप Mobile में यूज़ करते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप क्लिक करते ही डायरेक्टली इस फॉर्म को ओपन कर सकते हैं। सबसे पहले आपको आपके फॉर्म का नाम देना होगा, जहां पे यहाँ पे आपको देख सकते हो कि अनटाइटल फॉर्म दिया गया है। जैसे मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन पेपर क्लास वन के लिए बना रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर टाइप करूंगा सी वन और क्लास सब्जेक्ट का नाम, और उसके बाद सेट, कौन सा सेट है, अगर सेट ए है तो ए और बी है तो बी। इसके बाद मैं इसे कॉपी करूंगा सिलेक्ट करने के बाद, और यहाँ ऊपर लेफ्ट हैंड की तरफ भी यहाँ पर अनटाइटल फॉर्म लिखा रहा है, वहां पर एक बार क्लिक कर दूंगा, जिससे यही नाम जो मैंने यहाँ पे टाइप किया था वो भी वहां पर सेव हो जाए, जिससे ये फॉर्म इस नाम से सेव हुआ हुआ है। तो बाद में आपको गूगल ड्राइव में अगर सर्च करना होगा तो वो ईजी हो जाएगा। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना होगा और यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है मेक दिस अ क्विज, इसे ऑन करना होगा। अगर इसे आप ऑन नहीं करेंगे तो आप आंसर्स मार्क नहीं कर पाएंगे और ये क्विज के तरह वर्क नहीं करेगा, ये ऑर्डिनरी फॉर्म की तरह वर्क करेगा। उसके बाद रिलीज मार्क्स के अंदर लेटर पे क्लिक करना है। अगर आप ये नहीं करेंगे तो जैसे ही बच्चे या स्टूडेंट्स अपना फॉर्म सबमिट करेंगे उनको उनका स्कोर पता चल जाएगा। हम लेटर पे करेंगे जिससे हम बाद में जब हमें उन्हें इन्फॉर्म करना है हम तब उन्हें कर पाए। तो आपको इसको लेटर पे करना है। उसके बाद रिस्पॉन्डेंट सेटिंग्स के अंदर ये तीनों को आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद हम और नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्रेजेंटेशन है, उसके ऊपर है रिस्पॉन्सेस। आप रिस्पॉन्सेस में जाएंगे और यहाँ पर लिमिट वन क्वेश्चन आएगा एक option, limit to one response, आप देख सकते हो, उसे ऑन करना है। इससे स्टूडेंट एक ही बार फॉर्म सबमिट कर पाएगा, बार बार वो सबमिट नहीं कर पाएगा। ये सेटिंग्स हो जाने के बाद आप वापस क्वेश्चंस की तरफ आ जाइए। अब हमें यहाँ पर क्वेश्चंस टाइप करने हैं। सो, सबसे पहला क्वेश्चन टाइप करने के लिए यहाँ पर जहाँ पर अनटाइटल्ड क्वेश्चन है वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपने पहले से ही अगर क्वेश्चंस टाइप करे हुए हैं तो आप उसे कॉपी पेस्ट करके ला सकते हैं, या तो आप यहाँ से टाइप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे पहले से ही क्वेश्चन टाइप करे हुए हैं, इसलिए मैं मेरी उस फाइल को ओपन कर लूँगा।
जैसे मैंने यहाँ पे फ़र्स्ट क्वेश्चन लिया है, the national animal of India, और उसे मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। उसके बाद जो मेरे चार ऑप्शंस लिए हैं मैंने, उन्हें भी मैं एक के बाद एक सिलेक्ट करके यहाँ पर कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर लूँगा। आप टाइप भी कर सकते हैं। अगर आपने पहले से टाइप किया हुआ है तो आप सीधा कॉपी पेस्ट करके उसे जल्दी से यहाँ पर कॉपी कर सकते हैं। प्लीज़ इस चीज़ पे ध्यान रखिएगा, जब आप आंसर्स ऑप्शंस जब टाइप करते हैं तो हर ऑप्शन के पहले ब्रैकेट के अंदर ए बी सी डी होना चाहिए, जिससे स्टूडेंट्स को ये इजी हो जाए ये कौन से नंबर का ऑप्शन है। ऑप्शन ए है, बी है, सी है या डी है। ऑप्शंस हमारे कैपिटल में हो और ब्रैकेट में हो। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक ड्रॉप डाउन मेनू है, यहाँ पर आपको मल्टीपल चॉइस रखना है क्योंकि ये एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है। अब नीचे की ओर आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है आंसर की। आप आंसर की पर क्लिक कर लीजिए और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है, जैसे इसका करेक्ट आंसर है टाइगर, तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। और ये कितने मार्क्स का क्वेश्चन है, अगर वन मार्क का है तो यहाँ पॉइंट्स में हम वन करेंगे, अगर टू का है तो हम टू करेंगे। जैसे कि वन मार्क का है इसलिए मैंने उसे वन कर दिया और उसके बाद नीचे डन पर क्लिक कर देंगे। तो ये पहला क्वेश्चन जो हमारा है वो कंप्लीट हो चुका है। अब सेकंड क्वेश्चन आपको टाइप करना है, इसलिए आपको यहाँ पर जो प्लस आइकन है जहाँ पर ऐड क्वेश्चन लिखा रहा है उस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे एक और क्वेश्चन टाइप करने के लिए आपके पास मेनू यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब हम सेकंड क्वेश्चन लेते हैं। अब हम यहाँ पर लेते हैं हिंदी, जिससे आपको पता चले कि हिंदी भी कैसे टाइप होगा। अगर आप मोबाइल में टाइप करते हो तो मोबाइल में ऑप्शन आ जाता है, लेकिन अगर आप कंप्यूटर में टाइप करेंगे और फिर उसे अगर आप कॉपी पेस्ट करेंगे तो देख सकते हो कि यहाँ पर हिंदी शो नहीं हो रहा है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए एक वेबसाइट है जिसको कहते, जिसमें आपको इसको कन्वर्ट करना होगा। अभी जो आपने जो टाइप किया हुआ है वो Krutidev में है, उसे आपको Unicode में कन्वर्ट करना होगा। इसलिए आप इस वेबसाइट को ओपन कर ले, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसे आप यहाँ पर उस टेक्स्ट को जो आपने टाइप किया था उस क्वेश्चन को कॉपी करें और कॉपी करने के बाद इस वेबसाइट में यहाँ पे ऊपर Krutidev टेक्स्ट में पेस्ट कर ले और नीचे आप देख सकते हो अब ये Unicode में कन्वर्ट होकर आ गया है। आप यहाँ से इसे कॉपी कर ले और उसके बाद आप इसे जहाँ पर आपको टाइप करना है इस क्वेश्चन को वहाँ पर टाइप कर ले। अब आप देख सकते हो कि हिंदी प्रॉपरली यहाँ विजिबल है। उसी तरह आपके जो चार ऑप्शन हैं उसको भी आपको यहाँ पर कॉपी कर लेना है।
चारों ऑप्शंस कॉपी हो जाने के बाद जो आपका करेक्ट आंसर होगा उसकी आंसर की मार्क करना है, इसलिए हम आंसर की में जाएंगे। ट्वेल्व इसका सही आंसर है बी, इसलिए हम बी पर क्लिक करके यहाँ पे वन मार्क पॉइंट करके डन कर देंगे। तो इस तरह से आप हिंदी भी टाइप कर सकते हो। अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो है मैच द कॉलम्स। जैसे आप ए और बी दो अलग सेक्शन दिए हैं, ए और बी को मैच करना है कॉलम्स को। तो हम पहले तो जो हेडिंग है हमारा उसे क्वेश्चन के वहाँ पर कॉपी कर लेंगे, जैसे क्वेश्चन नंबर फोर या क्वेश्चन नंबर थ्री जो भी हो आपका क्वेश्चन होगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैच द कॉलम के लिए आपको मल्टीपल चॉइस ग्रीड को यूज करना होगा। मल्टीपल चॉइस ग्रीड को यहाँ पर रोज है और कॉलम्स है। रोज के अंदर आप आपके सेक्शन ए में कॉलम ए के जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर आप कॉपी करेंगे और कॉलम्स के अंदर आप बी सेक्शन वाले यानी कॉलम बी वाले आप कॉपी करेंगे, जिससे ये मैच द कॉलम का क्वेश्चन बन जाए। अब यहाँ पे हमने पहला क्वेश्चन यहाँ से इसे कॉपी कर, मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने क्वेश्चन लिया है कि कैपिटल्स एंड द कंट्रीज, तो इस तरह से हम यहाँ से क्वेश्चन कॉपी कर रहे हैं। अब हम यहाँ से आंसर्स जो है इसके, ये आंसर्स उस सीक्वेंस में नहीं होने चाहिए जो सीक्वेंस में ऑलरेडी आंसर बच्चों को देना है। आप देख सकते हो जैसे इंडिया का आंसर न्यू दिल्ली है जो मैंने बहुत नीचे रखा हुआ है। जैसे हम ऑफलाइन exam के अंदर मैच द कॉलम्स बनाते हैं, ठीक उसी तरह ही यहाँ पर भी बनाना है। एक बार सारे आपके क्वेश्चंस यहाँ पर इंसर्ट हो जाने के बाद आप आंसर की में जाएंगे। अब इंडिया का जो करेक्ट आंसर क्या है उसको आपको सिलेक्ट करना है। उसी तरह पाकिस्तान का, उसके बाद United Kingdom, China and Portugal. So ये आंसर्स मैंने मार्क कर दिए हैं और हर आंसर का आप, आपको जो मार्क्स अलॉट करने हैं वो आप यहाँ से अलॉट कर दें। उसके बाद आप डन पर क्लिक कर लें। तो इस तरह से आपके मैच द कॉलम्स भी रेडी हो गए हैं। आइए हम पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो है इमेज बेस्ड क्वेश्चन। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक क्वेश्चन ले, लिया हुआ है, identify the below given personality.
अब मुझे यहाँ पे इमेज इंसर्ट करना है कि उस इमेज को देखकर बच्चे को सिलेक्ट करना है कि वो पर्सनालिटी कौन है। इसलिए यहाँ पर आप देख सकते हो कि इमेज इंसर्ट करने का एक आइकॉन बना हुआ है, आप उस पर क्लिक करेंगे और अपलोड में जाके ब्राउज करेंगे, जहाँ पे आपके Mobile में, आपके कंप्यूटर में जिस जिस लोकेशन पर यह फोटो आपने सेव किया है उसे ओपन करना है और ओपन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओपन पे क्लिक कर देंगे वो यहाँ पर अपलोड हो जाएगी और आप देख सकते हो वो इमेज अब यहाँ पर विजिबल है। अब उसके जो चार ऑप्शंस आपने यहाँ पर डालने हैं वो आप कॉपी कर लें या टाइप भी कर सकते हैं। यहाँ पर भी हमको आंसर की मार्क करना होगा। जैसे फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर सचिन है और इसके लिए वन मार्क है तो वन मार्क, और हम डन पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से आप इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी इंसर्ट कर सकते हो। सेम इसी तरह अगर आप एक क्वेश्चन पूछ के उसके लिए चार इमेज देना चाहते हो और उस इमेज को बच्चे को सिलेक्ट करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। उसके लिए आपको यहाँ पर हर ऑप्शंस के बाद यहाँ पर एक आइकन है ऐड इमेज, इस पे जाके आपको इमेज ऐड करना होगा। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं एक और क्वेश्चन की ओर, जो है read the given read the following poem carefully and answer the below given questions. अब हम यहाँ पर वो जो पोएम है जो मैंने टाइप करके इमेज बना रखी है उसे हम अपलोड करेंगे। इमेज अपलोड हो जाने के बाद अब हमें यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ऐड करना होगा, क्योंकि हम यहाँ पर क्वेश्चन आंसर यहाँ नहीं डाल रहे हैं, तो मैं इसको यहाँ पर पैराग्राफ बना दूंगा और यहाँ पे लिखूंगा। अब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे ऐड क्वेश्चन, और ये जो पोएम है उसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हमने बनाए हैं एमसीक्यू के, वो हम नेक्स्ट क्वेश्चन से पुट अप करेंगे। इसके जो भी ऑप्शन होंगे वो हमें यहाँ पर टाइप करना है। यहाँ पर भी उसी तरह आंसर की में जाके इसका जो भी करेक्ट आंसर होगा वो हमें मार्क करना है, पॉइंट्स देना है और डन कर देना है। तो आप देख सकते हो कि ये जो पोएम है उसके बेस पे मैंने जो क्वेश्चंस बनाए हैं वो मैंने उसके नीचे इंसर्ट कर दिए हैं। तो इस तरह से आप इन पोएम के थ्रू या अनसीन पैसेज के थ्रू भी आप exam में कुछ क्वेश्चंस बच्चों को पुटअप कर सकते हो। तो इस तरह से हम यहाँ पर क्वेश्चंस इंसर्ट करेंगे।
उसके बाद अगर आप यहाँ जो इसका लुक दिख रहा है, अभी जो कलर दिख रहा है वो चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे कस्टमाइज थीम में जाएंगे और यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हो। आप फॉन्ट स्टाइल चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकते हो। और अगर आप हेडिंग में ऊपर हेडर देना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको हेडर सिलेक्ट करना पड़ेगा। अपलोड में जाएंगे, ब्राउज में जाएंगे और उसके बाद जो भी आपने हेडर बना रखा है, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक बैनर बना रखा है, उसे मैं अपलोड कर दूंगा। आप आपके इंस्टीट्यूट का नाम, आपके क्लास का नाम, आपके सब्जेक्ट के नाम का बैनर, इस तरह से कोई भी बैनर बनाकर भी यहाँ पर डाल सकते हैं। अब आप देख सकते हो कि हमारा फॉर्म रेडी हो गया है। अब हमको देखना है कि ये किस तरह से स्टूडेंट्स को शो होगा। इसके लिए हम यहाँ पर प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे हम प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हो कि सेम इसी तरह, ठीक इसी तरह बच्चों को भी ये फॉर्म शो हो जाएगा। और बच्चा जब इस पर सबमिट पर क्लिक करेगा तो आपके पास रिस्पॉन्सेस आ जाएंगे यहाँ रिस्पॉन्सेस के अंदर। उसके लिए आपको यहाँ से एक्सेल जनरेट करना होगा और आपके पास पूरा रिकॉर्ड आ जाएगा। तो इस तरह से हम Google Form क्रिएट कर सकते हैं और बच्चों को सेंड भी कर सकते हैं। अगर हमें ये फॉर्म सेंड करना है तो इसके लिए हमें यहाँ पर सेंड पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर है ऑप्शन यूआरएल का। यूआरएल पे सिलेक्ट करके शॉर्टन यूआरएल करेंगे तो क्या होगा, यूआरएल इसका जो है शॉर्ट हो जाएगा। उसे हम कॉपी करके हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करके हम ये exam या टेस्ट कंडक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये एग्ज़ाम्स आप कंडक्ट करने के लिए Google Form का भी यूज़ कर सकते हो। Thank you for watching. Kindly subscribe my channel.